G20, पिछले कुछ दिनों में आपने ये शब्द जरूर सुनाओगा और ये इवेंट भारत के लिए एक बड़ी जीत था इंट्रेसिंग बात यह है कि वर्ल्ड मीडिया ने प्रडिक किया था कि G20 समिट फेल हो जाएगा इंडिया इसे हैंडल ही नहीं कर पाएगा लेकिन भारत ने उन सब क्रिटिक्स को गलत साबित कर दिया है हाओ? लेट मी एक्स्प्लेन भारत 2023 में G20 प्रेसिडेंट है भारत के हर स्टेट और यूनियन टरिटरी के 60 शहरों में 200 से अधिक इवेंट्स प्लान हुए जिन में पूरी दुनिया के बड़े-बड़े लीडर्स ने और 125 नाशनालिटी के इन टोटल 25,000 लोगों ने पार्टिसिपेट किया और आपको सुनकर विश्वास नहीं होगा लेकिन भारत को 100% consensus यानी full support मिला लेकिन इसका मतलब क्या है? सिर्फ meetings करने से क्या फरक पड़ता है? हमने इस presidency में सिर्फ बाते की या फिर कुछ हासल भी किया पांच बड़े victories है जिनके बारे में आईए जानते हैं आज के इस वीडियो में हम important मुद्दे एक आसान भाषा में आपके सामने लाते हैं ताकि आप आपकी राय खुद बना सकें अगर आपको हमारा काम फसंद आता है तो please हमें social media पर follow या subscribe करना ना भूलिए या आपके लिए तो free है लेकिन इससे हमारी बहुत हल्प होती है G20 के देश दुनिया के 60% population, 75% trade और 85% GDP को represent करता है 1997 में Asian financial crisis हुआ था जिसका impact पूरी दुनिया पर हुआ G20 से पहले G7 एक original alliance था मानो की सबसे पहले Avengers लेकिन Asian financial crisis के बाद उन्हें ये realize हुआ कि अगर economic stability चाहिए तो दूसरी देशों का cooperation भी चाहिए तो 1999 में Avengers expand हुआ और नए चेहरे सामने आए आज 19 देश और European Union को मिला कर G20 बनता है G20 क्या है? इसका importance और impact इसके बारे में हमने एक वीडियो अल्रेड़ी बनाय हुआ अगर आप एक refresher चाहता है तो पहले उस वीडियो को दिखिए लेकिन अब आगे बढ़ते हैं विक्ट्री का countdown स्टार्ट करते हैं विक्ट्री नमबर फाइफ G20 Presidency एक excellent मौका होती है बदलते भारत का चेहरा दुनिया के सामने लाने का और हमने यही किया फिर वो UPI की seamless payment facility हो या हमारा culture या develop होता हुआ infrastructure यह है भारत मंडपम एक सो तीस एकर में फैला हुआ भारत का सबसे high-tech convention center 26 जुलाई 2023 को प्रगति मैदान में इसका inauguration हुआ दुनिया के बड़े-बड़े leaders जैसे अमेरिका के President Joe Biden, UK के PM रिशी सुनक, Australian PM Anthony Albanese यहां मौजूद थे इस साल भारत G20 का President था तो इस Presidency के साथ कुछ special powers भी आता है उन्हीं मैंसे एक special power है G20 के देशों को छोड़ कर दूसरे देशों को specially invite करने की ताकत भारत ने इस power का बखू भी इस्तमाल किया और Bangladesh, Singapore, UAE जैसे देशों को invite किया है इन बड़े-बड़े नामों में दो important नाम मिसिंग थे और वो है चाइना के Xi Jinping और रश्या के व्लाडमिर पुतिन यूक्रेन के जलेंस की भी G20 समिट में नहीं दिखे ये देश G20 का हिस्सा है फिर भी ये समिट के लिए नहीं आये ये लोग ना होने के कारण कई Media Houses ने प्रडिक किया था कि इस साल भारत का G20 फेल हो जाएगा लेकिन हुआ कुछ और हमने इन बड़े-बड़े लीडर्स के सामने Digital Public Infrastructure का प्लान रखा Digital Public Infrastructure यानी DPI जिसमें हमारा आधार, UPI, DigiLocker जैसी टेखनोलोजी जाती हैं जैसे हमारा DPI है वैसे अलग-अलग देशों का भी होता है अगर हम सारे देश टेखनोलोजी शेर करते हैं तो बहतर सिस्टम्स बना सकता हैं यही प्रस्ताव हमने World Leaders के सामने रखा और One Future Alliance थाप प्लपिंग देश के बारे में तो समझ सकता हैं लेकिन आफरिका यहाँ पर क्यों था विक्ट्री नमबर 4 यह G20 समिट हिस्टॉरिक होने वाला है और इसका मेन रीजन है आफरिका भारत ने G20 को एक्सपांड करके हमेशा हमेशा के लिए G21 कर दिया है अब आफरिका भी इस ग्लोबल ग्रूप का हिस्सा होगा जैसे G7 देशों ने एशिया के डेवलपिंग देशों को इन्वॉल्फ किया वैसे ही भारत ने आफरिकन यूनियन को G20 का हिस्सा बनाया ये एक बड़ा मूव है लेकिन क्यों आफरिकन यूनियन में ये 55 देश आते हैं जिनका टोटल प बड़ी इन्वेस्टमेंट ओपर्चूनिटी है अफरिका के पास डेमोग्राफिक डिविडेंट है क्योंकि उनका सारा पॉपिलेशन काफी यंग है यहां का अवरेज एज सिर्फ 18 है केनिया का सिलिकॉन सवाना आफरिका की सिलिकॉन वैली बन रहा है जो कॉपी पेस्ट क अफरिकन यूनियन को जी ट्विंटी में वेलकम किया गया ये भारत के लिए एक बड़ी विक्टरी था सोचिए इस एक मूव के वज़े से अफरिकन देशों में भारत के लिए ट्रस्ट कितना बड़ेगा हाल ही में न्यूस आई थी कि भारत अफरिका में 150 बिलियन डॉलर के इन्वेस्मेंट्स करने वाला है अफरिकन पार्टनर्स का इंडियन लीडर्शिप में ट्रस्ट होना एक मास्टर स्ट्रोक से कम नहीं विक्ट्री नमबर थ्री अमिताब कंथ हमारे जी ट्वेंटी के शर्पा थे उन्होंने कहा है कि इस साल का जी ट्वेंटी उसके साथी साथ हमने इस ऑपर्चुनिटी का इस्तमाल दुनिया को आईना दिखाने के लिए भी किया है हमने कहा कि सस्टेनबल डेवलप्मेंट गोल्स जो पूरी दुनिया ने 2030 के लिए सेट किये हैं वो हम अचीव नहीं कर पाएंगे सिर्फ 12% टार्गेट्स ओन ट्रैक है और हम सब को कमर कस कर महनत करने की जरूरत है ये सारी बाते न्यू डेली डेकलरेशन का हिस्सा है और आश्चर्य की बात यह है कि यूकरेन जैसे देशों ने भी भारत का समर्धन जता है पिछले एक साल में यूकरेन रशिया कॉन्फिक में हमने नॉन अलाइनमेंट का रास्ता यूकरेन की लीडर्शिप इस बात से हमसे नारास थी लेकिन उनका न्यू डेली डेकलरेशन में सपोर्ट पाना एक बड़ी जीत थी अगर आपने से कुछ लोग न्यू डेली डेकलरेशन के सारे 112 पॉइंट्स पढ़ना चाते हैं तो आप उन्हें यहां पढ़ सकते हैं आ बात एक दो मुद्दो की नहीं 112 अलग-अलग मुद्दो की हो रही है विक्ट्री नंबर टू आपने नोटिस किया होगा कि G20 के इवेंट्स भारत के अलग-अलग स्टेट्स अलग-अलग शहरों में हो रहे थे और इसका मतलब यह है कि अरुनाचल प्रदेश और कश्मीर म होने वाले इंडियन G20 के इवेंट्स अटेंड किये यह हमारे लिए एक इंडिरेक्ट सपोर्ट था और यह मेसेज पाकिस्तान और चाइना की लीडर्शिप तक जरूर पहुंचा होगा कश्मीर में कोई भी बड़ा इवेंट प्लान करना एक चैलेंज होता है एक छुटी स पहले की बात है कि जम्मू और कश्मीर में पत्थर बाजी के इंसिदेंस इस 99 परसेंट कम हुए लॉट रहा है वैसे ही अरुनाचल में G20 मीटिंग होस करना चाइना के लिए एक इंपोर्टेंट मेसेज है क्योंकि चाइना अरुनाचल के बॉर्डर्स पर अपने सेटल्मे मीटिंग्स थी लेकिन उनके लिए एक स्ट्रॉंग मेसेज भी था जो हमारी नंबर वन विक्ट्री है विक्ट्री नंबर वन इंडिया मिडलीस यॉरोप कॉर्डॉर्डॉर्ड चाइना का फ्लाइक्शिप प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिटिफ जिससे चाइना ने ओलरड़ी क्लोस टू वन ट्रिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट किया है या तो लो इंटरेस्ट लोन्स दिये हैं या फिर कंस्ट्रक्शन कॉंट्राक्ट शुरू किया है और चाइना की इस स्टेप ने पूरी दुनिया को रियलाइज हुआ कि वो चाइना पर कितना निर्भर हैं दुनिया की एकॉनमी पर डिरेक्ली इंपक्ट करने के बावजूद कोई भी चाइना का कुछ नहीं बिघड़ पाया और इसके दो मेंन रीजन्स है एक पूरी दुनिया की सप्लाइज चेन चाइना पर डिपेंडनेंट है और तो सारे वर्ल्ड इंडिया, मिडलीस, यॉर्प, कॉलिडॉर लाँच होने जा रहा है जो बाइडन ने इसे एक बिग डील कहा है लेकिन क्यों यहां हम रेलवेज और वाटर वेज का इस्तमाल करने जा रहा है हमारे साथ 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 सौधी अरेबिया, UA, इसरायल, जॉर्डन और यॉनाइट स प्रेसरेंट के साथ हाथ मिला रहे हैं। इस grant project में हम Sea Roots से UAE से जुडेंगे। फिर Saudi Arabia, Jordan, Israel से होकर connection यौरोप तक बनेगा। अगले 60 दिनों के अंदर अंदर इसका plan बनेगा और execute होना भी start हो जाएगा। और ये हम नहीं, खुद American President ने कहा है। ये है भारत का impact जो पिछले कुछ महीनों में हुए foreign visits का नतीजा है। अगला step यही होगा कि भारत United Nations Security Council की permanent member seat के रिए bid करें। और इस पर full-fledged काम G20 Summit खतम होते ही शुरू हो जाएगा। सच तो यही है कि world history में 2023 एक important साल होने वाला है। ये साल इतिहास के पन्नों में इसी लिए याद रखा जाएगा क्योंकि अब भारत ने global south के leadership की जिम्मेदारी उठाई है। जिन issues पर बाकी के देश सिर्फ बाते करते हैं या फिर उन्हें ignore करते हैं उन पर भारत ने आवाज उठाई है। येस G20 के organization में काफी कमिया थी, काफी mistakes भी हुई लेकिन अब एक सवाल आप से, हमारे viewers से कि क्या हम हमारी real achievements को याद रखेंगे या फिर खुरेद खुरेद कर कुछ गलतिया ही निकालेंगे। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने मिला तो हमें social media पर follow या subscribe करना ना भूलिये। क्योंकि भारत बदल रहा है। जो लोग सिर्फ भारत के failures को highlight किया करते थे, वो अब चंदरया, अधित्या 11 और G20 की भी बाते कर रहे हैं। ये बदलाव refreshing है और जरूरी भी। यहाँ बात नाम की नहीं, काम की हो रही है। और यही important बदलाव आप तक पहुचाने से मुझे वारक पड़ता है। हमें वारक परता है।